आज मेरे शहर में हो रही थी सुबह से बारिश। बाद में पता चला कि सुबह से नहीं, रात से ही बारिश हो रही है तो यही सोच करके बाहर निकली। और देखिए, इन बच्चों को देख करके खुद का बचपन याद आ गया कि बरसात हो रही है तो भी बाहर आराम कर रहे हैं मतलब खेल रहे हैं। और देखिए, सारी सड़कें गीली हो रही है तो ये सब देखने के बाद आ गई किचन के अंदर और सोचा कि क्या बनाया जाए, बरसात हो रही है तो कुछ गर्मा गर्म बना लिया जाए और आज संडे का दिन भी है तो मैंने यही सोच हुए कर ली पकौड़ी की तैयारी। तो मैं आज बनाऊँगी गर्मा गर्म पकौड़ी। तो देखिए, मैं आज ऐसी पकौड़ी बनाऊँगी कि बच्चों को पता भी नहीं चल पाएगा कि मैंने ये पकौड़ी आखिरकार बनाई किस चीज़ की है। तो सबसे पहले मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है और प्याज को छील लेने के बाद मैं इसको काटूँगी लंबा लंबा, यानी कि मैं इसकी पतली पतली स्लाइसेस कर लूँगी, लेकिन मैं इसको लंबे लंबे आकार में ही काटूँगी। तो इस तरीके से मैंने एक प्याज काट लिया। मौसम बार बार कभी बरसात हो रही है, कभी धूप निकल रही है, तो यही देख रही थी किचन में से कि मौसम कैसे करवट बदल रहा है। और उसके बाद प्याज काट लेने लेने के बाद मैंने थोड़े से पालक के पत्ते भी काट लिए हैं, जो मैं अपने किचन गार्डन में से लेकर के आई थी, क्योंकि मेरे किचन गार्डन में बहुत सारे पालक आ रहे हैं, तो मैंने इसी तरीके से पालक को धो करके काट लिया है। और उसके बाद मैंने काट ली है तीन से चार मैंने ये तीखी वाली हरी मिर्च काटी है। मैं जब भी अपने गार्डन में जाती हूँ तो मैं लेने हरी मिर्च जाती हूँ, लेकिन कंटिन्यू रोज़ जब भी मैं जाती हूँ तो मुझे हरी कम और लाल मिर्च ज़्यादा मिलती है पौधे में से। और जबकि मैं रोज़ याद करके उसमें से देख देख करके मैं लेके आती हूँ, लेकिन जब जाती हूँ तो मुझे लाल मिर्ची मिलती है। तो अभी आपको इन्हीं मिर्चों से काम चलाना पड़ेगा, यानी कि आपको अभी यही मिर्चें देखने को मिलेंगी जब तक कि मेरे पौधे में मिर्चें आ रही हैं। और उसके बाद मैंने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का भी काट लिया है। और अब मैं क्या करूँगी कि मैं इन तीनों चारों चीज़ों को एक बाउल में खाली कर लूँगी, क्योंकि मेरा चॉपिंग बोर्ड है जो थोड़ा सा छोटा है, तो इस कारण से मेरे को सब्जियाँ बार बार में इस पर से खाली करनी पड़ती है। अब मैंने थोड़ा सा हरा पत्तेदार धनिया लिया है, उसको भी मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ ही में मैंने एक मूली ली है, तो मैंने बिल्कुल फ्रेश मूली ली है और बिल्कुल छोटे साइज़ की मूली ली है, क्योंकि मेरे गार्डन में मूली आ रही है तो ये थोड़ी सी छोटी साइज़ की है, लेकिन कोई बात नहीं है। और उसको मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है बारीक बारीक। और एक ही मैंने आलू लिया है, तो आलू को भी मैंने बिल्कुल बारीक तरीके से ग्रेट कर लिया है। तो मैंने इसके लिए मूली और आलू को अच्छी तरीके ग्रेट कर लिया है। अब हम सारी सब्जियों को एक ही जगह मिला देंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने मूली और साथ में आलू को डाल दिया है। और मैं अब क्या करूँगी कि इस तरीके से इसको कवर कर दूँगी, यानी कि पालक से और प्याज से मैं इसको कवर कर दूँगी। तो इस तरीके से कवर कर देने से क्या होगा कि मूली और जो मैंने आलू ग्रेट किए थे वो बिल्कुल भी काले नहीं होंगे। और मैं इसको रख देती हूँ साइड में। जब भी हवा के कांटेक्ट में आते हैं मूली और आलू तो वो काले पड़ जाते हैं। और अब करेंगे पकौड़ी की तैयारी। तो मैंने एक कटोरी बेसन ले लिया है, यानी कि मैंने चार चम्मच बेसन लिया है भर भर करके। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है, आधी चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और साथ ही में मैंने इसमें आधी चम्मच अजवाइन डाली है। अजवाइन डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है और बेसन में हमेशा अजवाइन इस्तेमाल करें। और मैंने आधी चम्मच कलौंजी डाल दी है और साथ ही में मैंने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाला है। और इस तरीके से आप देखिए मैंने कौन कौन से मसाले डाले हैं और साथ में मैंने इसमें एक पिंच हींग डाली है और आधा चम्मच ही मैंने इसमें तीखी वाली लाल मिर्च डाली है। लाल मिर्च ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो क्या होता है कि उससे पकौड़ियों का कलर काला हो जाता है। तो मैंने इसमें आधी चम्मच ही तीखी वाली मिर्च डाली है और फिर हाथ की मदद से मैंने इस सारे घोल को तैयार कर लिया। तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल करके ही सारे मसालों और बेसन को मिलाया है। और देखिए इसके बाद मैंने इसमें जो हमने सब्जियाँ काटी थी, यानी प्याज, पालक, मूली, आलू, जो भी हमने ग्रेट किया था और कुछ सब्जियों को काटा था, उनको आपस में मिला लिया है। और आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो घोल है वो ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। घोल इतना ही गाढ़ा होना चाहिए जितना कि मैंने गाढ़ा बनाया है। ज़्यादा पतला कर देंगे तो पकौड़ी उठाने के बजाय वो हाथ से टपक टपक करके गिरते रहेगी। तो आप इसी तरीके से जितना टाइट घोल मैंने बनाया है इसी तरीके से आप बनाएँ। और उसके बाद मैंने कढ़ाई में चढ़ा दिया था तेल। तेल जब अच्छी तरीके से गर्म हो गया है तो हम इसके अंदर डाल देंगे ये बेसन का घोल, यानी कि बेसन की पकौड़ी वाला घोल डाल देंगे। और धीरे धीरे करके मैंने हाथ को बचाते हुए सारी पकौड़ियों के घोल को इसके अंदर डाल दिया है। और हम इसको अब अच्छी तरीके से पलटेंगे, यानी कि ब्राउन करेंगे। अगर मसाले का घोल थोड़ा सा गीला लगे तो आप इसके अंदर थोड़ा सा बेसन और डाल सकते हैं। तो मैंने तो बहुत अच्छी तरीके से घोल बना करके और सारी पकौड़ियों को तेल के अंदर डाल दिया है और आप इसको धीरे धीरे करके पलटते रहें। जब ये गोल्डन ब्राउन कलर की हो जाए तो देखिए इसके बाद ये बहुत ही अच्छी तरीके से, और फ्लेम का आप बहुत ख़ास ध्यान रखें, फ्लेम ज़्यादा तेज़ और ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। जिस समय हमको पकौड़ियाँ उतारनी हो उस समय फ्लेम तेज़ होना चाहिए। उससे क्या होता है कि पकौड़ियों के अंदर तेल बिल्कुल नहीं भरता है। और देखिए मैंने तो एक बैच पकौड़ियों का उतार लिया है। तो आप इसी तरीके से पकौड़ियाँ बनाएं और आप देखिए ये कितनी कुरकुरी बनी है और ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो देखिए मैं आपको एक पकौड़ी तोड़ करके बताती हूँ और आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप इसको बनाएंगे और बच्चों को खिलाएंगे तो वो बहुत ही खुश होंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसके अंदर इतनी सारी सब्जियां डाल करके इसको बनाया है। तो अब मैं तो चली इसे इंजॉय करने। Bye bye.